कप्तानी से हटे नहीं, हटाए गए हैं विराट कोहली। अड़तालीस घंटे की डेडलाइन के बाद विराट से छीनी वनडे की कमान और रोहित को सौंपी। BCCI ने विराट कोहली को अड़तालीस घंटे का अल्टीमेटम देकर उनके ना चाहते हुए भी कप्तानी से हटा दिया। उन्होंने इस्तीफा भी नहीं दिया था। उनकी जगह रोहित को वनडे की कमान सौंपी गई है। मीडिया रिपोर्ट्स में सूत्रों के हवाले से यह दावा किया जा रहा है, कोहली दो हज़ार तेईस में भारत में होने वाले वनडे वर्ल्ड कप में कप्तानी की इच्छा पाले हुए थे। कोहली ने स्वेच्छा से टी ट्वेंटी की कप्तानी छोड़ी थी। BCCI वनडे फॉर्मेट के लिए भी उनसे यही उम्मीद कर रहा था। कोहली की कप्तानी में भारतीय टीम का रिकॉर्ड बेहतरीन रहा है। टीम ने पंचानवे वनडे मैच खेले, जिसमें से पैंसठ जीते और सत्ताईस हारे। तीन टाई रहे या नतीजा नहीं निकल सका। टीम का जीत का प्रतिशत अड़सठ रहा। हालांकि वे टीम को कोई ICC ट्रॉफी दिलाने में नाकाम रहे। RohitSharma Newzealand के खिलाफ टी ट्वेंटी घरेलू सीरीज में कप्तानी कर चुके हैं। भारत ने यह सीरीज तीन जीरो से जीती थी। यह सीरीज RahulDravin के लिए भी बतौर कोच पहली सीरीज थी। दो हज़ार सत्रह के बाद पहली बार टीम इंडिया में दो कप्तान होंगे। इससे पहले दो हज़ार चौदह से दो हज़ार सत्रह तक भारतीय टीम में दो कप्तान थे। धोनी ने दो हज़ार चौदह में टेस्ट क्रिकेट से संन्यास ले लिया था और विराट कोहली टीम के नए कप्तान बने थे। धोनी सार्चर फॉर्मेट में बतौर कप्तान खेल रहे थे। इसके बाद कोहली ने दो हज़ार सत्रह से तीनों फॉर्मेट में भारत की कप्तानी की है। अब कोहली के टी ट्वेंटी कप्तानी छोड़ने के बाद रोहित और कोहली भारत के दो अलग अलग कप्तान होंगे। अधिक जानकारी के लिए देखते रहिए the khabardar news. तब तक के लिए धन्यवाद।